आफिर मेट बटर में होते हैं यह मैंने बटर डालह यह ममैंने एक जंबश क्रीम दाल दी, यहां के बच्छे चीज बटर यह चीज़ खाने के बहुत आ दी हैं, उनके मूँ पे मज़ा आए, यह दाल दी आ, और साथ में, साथ में, इनको यहां के खानों में कैचप चाहिए होता है, तो वैसे तो यह मिठी चट्नी बनाई हुए है, मिठा जो मैंने दा इसमें मटेरियल कुछ समीठा है, खटा मिठा है, और इसमें पोड़ा कैचप भी चपका देखें, ताकि उनको यह एसास ही नहीं हो, कि यह हमने बनाया, यह मैंने कैचप दाल दिया है, माशाललत अबारा कल्लत यह तियार हो गया, इसको हम चूले को बन कर देंगे, लग र आपके सामने, इसको तोड़ के दिखते हैं, चिकन को जबादस, सिर्फ टेस्टिंग कर रहा हूं, गरम बहुत है, चूले पे है, यह गल गई है, बिल्कुल गल गई है, जबादस गली है, जबादस गली है, जबादस गली है, यह, और मैं इसको खा के जिता हूं, लगा के, मसाला, इसमे लग, बहुत जबादस बने हैं, इसके रेसिपिन मैं लिबदूंगा, आप ज़ूर मना हुआ, हम धूसरी रफ, धूसरी हंडी की तरफ चलते हैं, जो मिर्चों वाली है, और आपने मसालों में बनाई ही है, उस हंडी कितर चलते हैं, उसको खोलते हैं, उसको खोलते हैं, उसको खोलते हैं, इसको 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 खोलते है हाटा दलेगा इसका टेस्ट चेक करें तेस्ट चेक करूं यह विदा बदस है और फिकी है मिर्चे नहीं है मिर्चे पहले मुझे ऐसा लग रहा तो बहुत दल गई इसलिए मैंने अपनी लाल में चेंच में नहीं डाली हाटे को हम हटा देंगे हाटे को हम हटा दिया इस आटे को भी हटा देंगे आटा हट किया इसमें जापरान वाला जो हमने लिक्विट बनाया है आटे का और छोलों का वो दाल दिया और इसको भी मिला देंगे इसको चक्के देखते हैं अभी पकने के बाद पकने के बाद तो इस तरह हमारी दूनों नहारिया तयार होगी माशाल्लाद अबारक माशाल्लाद दूनों नहारिया तयार होगी आटा मगारे को एक तर्फ कर देंगे यह भी आटा सबाटा देंगे अब आरी दूनों खानिया तयार होगी और दूनों नहारी है जो हमारे मतलब नहारी है मैं एक दफ़ा और चक्के दूँँ दूसरे चमेश था जिसे चेका था यह दूसरे चमेश है जबर्दा जी हमारी नहारी तयर हो गई मैं इसकी रसे फिलिक दूँँगा जहीश यूट्टूब पे जहीश कोकिंग पे जाईएगा या फेस्बुक पे जहीश इंस्टन्ट कोकिंग पे जाईए और हमारा अपना स्टाइल है अलहम्दुलिल्ला बहुत अच्छे पकता है इसे कोई शक नहीं है आप भी पकाईएगा उमीद है आपने दौहां में या रखेंगे और इस खुआ के साथ कि अल्ला आपको खुश रखे पियमानिल्ला